जय हिंद साथियों, मैं आलोक कुमार स्वागत करता हूं आप सभी को मिल्टन English Classes में। आज मैं आप लोग के लिए लेकर आया हूं बहुत ही खास टॉपिक grammar का, tense. टाइम एंड tense आज हम लोग करने जा रहे हैं। प्यारे बच्चों, आप सभी बच्चों से मेरा आग्रह होगा कि यदि आप इस चैनल पे नए हैं तो जाकर के सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको ऐसे ऐसे ढेर सारे वीडियोस मिले, ताकि आपकी जो इंग्लिश लैंग्वेज है स्ट्रांग हो सके। कई सारे बच्चे हमसे पूछे, सर बिना tense पढ़े क्या हम अंग्रेजी बोल सकते? मैंने कहा जी नहीं, क्योंकि tense वो बेसिक चीज़ है जहां आप सेंटेंस को सोचते हैं और सेंटेंस को सोच करके बनाने का भी काम करते हैं। तो बिना tense को पढ़े हुए हम इस बात पे कल्पना नहीं कर सकते कि आप बहुत ही अच्छे स्पोक पर्सन बन जाएं। तो इन्हीं सब बातों को लेकर के मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूँ बहुत ही खास टॉपिक। कई सारे बच्चे हमसे डिमांड भी कर रहे थे कि सर tense की क्लासेस लगाइए, तो आइए एक बार दोबारा मैं आप लोगों को tense पढ़ाने के लिए जा रहा हूँ। बहुत ही ध्यान से समझेंगे और बहुत ही ध्यान से जब समझेंगे तो आपको बहुत अच्छे से सारी चीज़ समझ में आ जाएगा। तो आज मैं स्टार्ट कर रहा हूँ टाइम एंड tense. क्या स्टार्ट कर रहा हूँ बच्चे? टाइम एंड tense. जो मैं समझाने का प्रयास कर रहा हूँ बस उसको आप ध्यान से देखते जाना, उसके बाद हर चीज़ एक एक चीज़ आपको बहुत ही अच्छे से क्लियर हो जाएगा। सबसे पहले मैं आप लोगों को एक अच्छा, अ, उदाहरण से मैं समझाना चाहता हूँ टाइम और tense के बारे में। सपोज कि यहाँ पे आप देख पा रहे हो, मैंने यहाँ पे कुछ फिगर ड्रॉ करना चाहा और मैंने ड्रॉ भी कर लिया शायद, ठीक है। चलिए आप समझ सकते हैं, आप समझ सकते हैं ये एक्चुअली हमारी ड्राइंग इतनी अच्छी नहीं है, लेकिन आप समझ सकते हैं कि यह एक लड़की है। यह क्या है? एक लड़की है। और यहाँ पे मैंने एक बॉक्स रख दिया और यहाँ पे कुछ आर्टिकल्स हैं, कुछ सामान है, कुछ सामान है मेरे बच्चे। और मैं अगर कहूँ, अगर ये लड़की को निर्देश दिया जाए कि इन सामान को ये बॉक्स में फिल करना है, ये बॉक्स में क्या करना है? फिल करना है। अब ये सामान को इस बॉक्स में ला ला करके क्या कर रही? भर रही। तो इन्होंने जो एक्शन को कर रही है, जो काम है इसका, वो कॉन्टिन्यू है। तो इस प्रोसेस को हम कहते हैं बच्चे कॉन्टिन्यूअस प्रोसेस। क्या कहते हैं? Continuous process, continuous process. इस बात को समझिएगा, कॉन्टिन्यूअस प्रोसेस कहते हैं कि ये जो लड़की है वो आर्टिकल्स को डाल रही है इस बॉक्स में और ये जो काम कर रही है इस प्रक्रिया को हम कहेंगे कॉन्टिन्यूअस प्रक्रिया या फिर कॉन्टिन्यूअस। क्यों? क्योंकि हमारा यहाँ पे जो काम है वो जारी है। अब एक समय ऐसा आएगा मेरे प्यारे बच्चों कि ये जो काम है ना वो पूरा हो जाएगा, यानी ये सारे आर्टिकल्स को इस बॉक्स में ये लड़की डाल देगी। जब ये सारा काम पूरा हो जाएगा, काम पूर्ण हो जाएगा, तो वो जो प्रोसेस कहलाएगा वो कहलाएगा परफेक्ट। क्या कहलाएगा बच्चे? परफेक्ट। क्या बोलेगा? परफेक्ट। ठीक है।
अब देखिए मैं एक और चीज समझाना चाहता हूं। अब देखिए ऐसा है कि इन्होंने काम शुरू कर दी और काम जब शुरू कर दी तो एक समय ऐसा आएगा कि इन्होंने कुछ आर्टिकल्स को यहाँ पे रख दी होगी, तो कुछ काम इसका जो है वो पूरा हो गया होगा। तो जब पूरा हो गया होगा तो मैं इसे कह सकता हूं कि फिर से ये परफेक्ट हो गया, लेकिन अभी भी इसने सारा आर्टिकल्स को इसमें नहीं भरी हुई है, तो कुछ आर्टिकल्स बचा हुआ है, यानी इसका जो काम है वो चल ही रहा है। तो चल रहा है तो इसको हम कहेंगे कॉन्टिन्यूअस। क्या कहेंगे बच्चे? कॉन्टिन्यूअस कहेंगे। इस बात को आप बहुत अच्छे से देखेंगे। तो आपने यहाँ क्या देखा कि अगर कोई काम जारी है, कोई काम अगर अगर एक्शन की बात करूं, अगर एक्शन हमारा, अगर एक्शन बच्चे, एक्शन अगर कंटिन्यू है, अगर एक्शन कंटिन्यू है तो वो हो जाएगा कॉन्टिन्यूअस। क्या हो जाएगा? कॉन्टिन्यूअस। परफेक्ट, इसका मतलब है कि हमारा एक्शन यहाँ पे जो है वो हो जाएगा बच्चे कंप्लीटेड। क्या हो जाएगा? कंप्लीटेड हो जाएगा, लेकिन इसकी प्रभाव वर्तमान समय तक रहते रहेगा। परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस में यहाँ पे जो एक्शन है बाबू वो क्या होता है कि एक्शन जो है वो कुछ एक्शन कंप्लीट हो गया रहता है और कुछ एक्शन जो है वो जारी रहता है। तो जो जारी रहता है उसे हम कहेंगे कॉन्टिन्यू। क्या कहेंगे? कॉन्टिन्यू। तो जो जारी है उसे हम कहेंगे कॉन्टिन्यू, और जो कंप्लीट हो गया तो कॉन्टिन्यूअस परफेक्ट यानी परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस। ये हमारे तीन प्रकार के जो यहाँ tense देख रहे हैं, आपको समझ में आ रहा होगा। एक आता है इनडेफिनिट, जो इन सबसे अलग है दोस्तों। इनडेफिनिट, अगर आपसे कोई पूछ ले कि इनडेफिनिट में क्या समझेंगे सर, तो मैं आपको बता दूं इनडेफिनिट में सिर्फ हमें प्राप्त होता है ओनली इंफॉर्मेशन। सिर्फ क्या प्राप्त होता है? सिर्फ इंफॉर्मेशन। क्या ये बात समझ में आ रहा होगा? जैसे मैं कहता हूं बच्चे की मैं पढ़ाता हूं, मैं पढ़ाता हूं, तो ये इंफॉर्मेशन है कि मैं पढ़ाने का काम करता है। अगर मैं कहूं कि सीता अंग्रेजी बोलती है, तो इस सीता के बारे में हम जान रहे हैं कि वो अंग्रेजी बोलने जानती है। जैसे मैं कहूं वह कार चलाना जानती है, तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि यहाँ पे इंफॉर्मेशन हमें मिल रहा है। तो ये जो चार tense आपने देखा, indefinite, continuous, perfect, perfect continuous. Again मैं रिपीट कर दे रहा हूं, अगर सिर्फ हमें इंफॉर्मेशन मिले तो हम इसे कहेंगे इनडेफिनिट, और अगर एक्शन हमारा कंटिन्यू है बच्चे तो इसे हम कहेंगे कॉन्टिन्यूअस, और एक्शन एक टाइम पे कंप्लीट हो गया तो उसको हम कहेंगे परफेक्ट, और एक्शन हमारा चल ही रहा है और कुछ एक्शन हमारा कंप्लीट भी हो गया तो हम उसको कहेंगे परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस। चलिए आगे ध्यान से देखेंगे। चलिए अब हमने ये चीज समझा दिया। अब देखो ये जो चार tense है ना बच्चे, वो तीनों टाइम के साथ लगता है। किसके साथ लगता है? प्रेजेंट टाइम के साथ भी लगेगा, प्रेजेंट प्रेजेंट के साथ अप्लाई होगा, फिर ये पास्ट के साथ भी अप्लाई होगा और फ्यूचर के साथ भी अप्लाई होगा। ये हमारा क्या है बाबू? ये हमारा टाइम है। ये हमारा क्या है? टाइम है। और जो मैंने अभी यहाँ पे बताया वो tense है बाबू। ये क्या है? tense है। हम इसे कहते हैं टाइम एंड tense. तो हम जो पढ़ने जा रहे हैं वो है टाइम एंड tense. अगर यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा तो प्लीज इसको स्क्रीनशॉट कर लें, फिर आगे मैं बताता हूँ।
चलिए, आपने होपफुली आपका इस आपने स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। मैं एक इन्फॉर्मेशन देना चाहता हूं, वैसे छात्र जो हजारीबाग में रहते हैं और हजारीबाग टेंथ दे करके आए हैं, मैं उन छात्रों को सूचित करना चाहता हूं कि Milton English classes, Milton English classes जो है, मिल्टन इंग्लिश बाबू आप लोगों के लिए जो है न्यू बैच लेकर आ रही है। Milton English classes new batch लेकर आ रही है 22 मई से, 22 मई से न्यू बैच है। और ये जो है वो आप लोगों को यहाँ पे grammar की कॉन्सेप्ट, grammar की कॉन्सेप्ट बहुत अच्छे से बेसिक टू एडवांस grammar जो है वो basic to advance, basic to advance की बात मैं करूं, अगर मैं स्पोकन की बात करूं, स्पोकन की बात करूं तो यहाँ पे ये भी बहुत सहज तरीके से करवाया जाता है। और तीसरा मैं बात करता हूं लिटरेचर, तो ये तीनों, ये तीनों जो सेक्शन है यहाँ पे कराया जाएगा। टाइमिंग मैं बता देता हूँ, टाइमिंग होगा 9 से 10। तो सीट बहुत कम है, आप लोग जल्दी ही संपर्क कर लें। हमारी कॉन्टैक्ट नंबर मैं आपको लिख देता हूं, seven three five two two six three six one seven. आपको कहाँ आना है तो लोचन पथ आना है। कहाँ आना है? लोचन पथ। लोचन पथ आना है, जो कि गाइडलाइन कोचिंग के जस्ट सामने वाला बिल्डिंग में आपको ये सेंटर मिल जाएगा, जहां आप बहुत बेहतरीन तरीके से literally you can improve your communication skill. बहुत सारे बच्चे हैं जो चाहते हैं, there are so many students who want sir I want to improve my communication skill, but they don't continue. But don't worry, मैं यहाँ पे आप लोगों के लिए सिखाने के लिए, आप चीज़ों को बोल सके, आपकी इंग्लिश लैंग्वेज बहुत शानदार हो सके, मैं इन तमाम मकसद से यहाँ पे न्यू बैच स्टार्ट कर रहा हूँ। तो लिमिटेड सीट है, आप जितना जल्दी हो सके आप अपना बैच में आकर के सीट कंफर्म कर लें। चलिए मैं अब आता हूँ आगे। तो आपने बहुत अच्छे से सीखा, ये बेसिक सा चीज़ मैं बता रहा हूँ, इसको ध्यान दीजिएगा। कई सारे स्टूडेंट्स ऑलरेडी tense को जानते होंगे, लेकिन कई स्टूडेंट्स नहीं जानते हैं। मैं उन बच्चों को ये क्लास समर्पित करना चाहता हूं। बाबू मैं एक बात बताना चाहता हूं, अभी मैं पढ़ा रहा हूं प्रेजेंट, क्या पढ़ा रहा हूं? प्रेजेंट टाइम को लेकर बता रहा हूं, प्रेजेंट टाइम को लेकर बता रहा हूं, किस चीज को? कॉन्टिन्यूअस। तो आपको समझ लेना एक चीज जो मैं बता रहा हूं, कॉन्टिन्यूअस का मतलब समझ लेना है कि वर्ब का फोर, वर्ब का आईएनजी फॉर्म, वर्ब का आईएन, जैसे मैं यहां लिख दूं वी थ्री अगर हो तो वो परफेक्ट होता है बच्चे, वी थ्री जो हो तो वो क्या हो जाएगा? परफेक्ट। लेकिन we four किसकी बात करता है? कॉन्टिन्यूअस। तो मैं यहां लिखता हूं प्रेजेंट, पास्ट और यहां लिखता हूं फ्यूचर, यहां क्या लिखता हूं? फ्यूचर। अब आप समझना, मैं बात करता हूं प्रेजेंट, तो प्रेजेंट टाइम के लिए हम यहां पे हेल्पिंग वर्ब लेते हैं is, M और आर। आप सारे बच्चों को ये बेसिक सी जानकारियां पता होगा कि इज वहां पे आता है जहां सब्जेक्ट सिंगुलर है, एम आई के साथ लगता है और आर वहां पे आएगा जहां सब्जेक्ट प्लूरल है। और बाबू अगर मैं बात करूं प्रेजेंट का ये टाइम हो तो पास्ट का क्या टाइम बनेगा सर? पास्ट का टाइम बनेगा वाज या वर, वाज या वर। फ्यूचर का क्या टाइम बनेगा सर? फ्यूचर का टाइम बनेगा विल या सेल, विल या सेल। लेकिन ये मॉडल वर्ब है चूंकि, तो मॉडल वर्ब में हमेशा वी वन लगता है, लेकिन यहाँ पे मॉडल वर्ब में जिसमें हैव ना लगा हो वी वन लगता है, बट यहाँ दोस्तों हम वी वन नहीं लगाएंगे, ये चूंकि कॉन्टिन्यूअस की बात कर रहा है तो बी लगाएंगे और बी के बाद वर्ब फोर तो लगाना है। यहाँ भी वर्ब फोर हमारा होगा, यहाँ भी वर्ब फोर होगा। तो आपने इससे क्या देखा कि कॉन्टिन्यूअस को आपने पूरा टाइम के साथ एडजस्ट करा, प्रेजेंट टाइम के साथ आपने कोरिलेट कर लिया, पास्ट के साथ कर लिया, फ्यूचर के साथ कर लिए हो। तो अभी अगर मैं आपसे पूछूं कि प्रेजेंट का टाइम इंडिकेट क्या होगा, तो is am are, present is am are, past was were, past was were, future क्या होगा, will be shall be, will be shall be, और कॉन्टिन्यूअस है इसीलिए V four, V four and V four. अब आप लोगों को एकदम इस बात को दिमाग में रखना है कि is am are plus V four present continuous होता है, was were plus V four past continuous होता है, will be shall be plus V four future continuous होता है। अगर मैं हिंदी की बात करूं तो मैं लिख देता हूं बच्चे, मैं हिंदी की बात करूं तो ये देख रहे हो रहा, रहा है, इससे आप पहचान सकते हैं। ये जो है, है वो बता रहा है प्रेजेंट की बात कर रहा है, और रहा जो बता रहा है वो बता रहा है कॉन्टिन्यूअस, रहा है, रहे हैं, रहे हैं, रही है, रही है, ठीक है, रहा हूं। तो ये जो आप देख पा रहे हैं, ये जो लिखा हुआ ये सारा चीज वो टाइम है, और ये जो है tense है जो बता रहा है कि प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस tense है। वहीं अगर मैं आता हूं, वहीं अगर मैं आता हूं, यहां पे क्या हो जाएगा, रहा था, यहां पे क्या हो जाएगा, रहा था, यहां पे क्या हो जाएगा, रहे थे, यहां पे क्या हो जाएगा, रही थी, ठीक है, यहाँ पे क्या होगा, रहा होगा, रहा होगा, यहाँ पे क्या होगा, रहे होंगे, रहे होंगे, रहे होंगे, रही होगी। तो आपने याद कर लिया। एक बार इसको स्क्रीनशॉट ले लें बच्चे, एक बार स्क्रीनशॉट ले लें इसका। तो आपने इस चीज को देखा, आपने इस चीज को देखा, समझ में आ गया आप लोगों को। कल जाकर के मैं अगर पूछूं बाबू प्रेजेंट का बताओ तो आप बता सकते हो ना, प्रेजेंट का टाइम बताना कॉन्टिन्यूअस में, किसे बताना है, कॉन्टिन्यूअस में। सर कॉन्टिन्यूअस मतलब वी फोर और प्रेजेंट माने sir is am are, is am are plus V four. Sir अगर मैं कहूं पास्ट तो पास्ट आप बता सकते हो ना, पास्ट कहोगे sir was were, was were plus क्या वी फोर। अगर बात मैं करूं फ्यूचर, फ्यूचर में बता सकते हो आप लोग, फ्यूचर में बता सकते हो विल बी या शैल बी, विल बी या शैल बी, विल या शैल बी, इसके बाद वी फोर। आपको याद हो गया। अब करना हमें प्रैक्टिस, प्रैक्टिस करना है बच्चे। देखो मैंने यहाँ कुछ सब्जेक्ट लिखता, आई, वी, यू, ही, she, they, Ravi, boys. अब हमने कुछ सब्जेक्ट लिखा, ये हमारे क्या है, सब्जेक्ट है, ये हमारा क्या है, सब्जेक्ट है। अब आप लोग को मैं बोलूं प्रेजेंट के लिए, प्रेजेंट के लिए बोलूं तो प्रेजेंट के लिए यहाँ मैं लिख देता हूं प्रेजेंट, यहाँ क्या लिखता हूं प्रेजेंट के लिए। प्रेजेंट के लिए क्या होगा बाबू, इज, एम और क्या आर, इज एम आर। अगर मैं यहाँ पास्ट के लिए लिखता हूँ, किसके लिए लिखता हूँ, पास्ट के लिए, तो बाबू क्या होगा, वाज और वर। और अगर मैं फ्यूचर के लिए लिखता हूँ तो फ्यूचर के लिए क्या होगा, फ्यूचर के लिए क्या होगा बाबू, will, will, shall plus be, will shall plus be. और सबके बाद जानते हैं क्या होगा, सबके बाद जानते हैं क्या होगा, वर्ब का फोर, वर्ब का फोर। बाबू ये प्रेजेंट में है, ये पास्ट में, ये फ्यूचर में। अब आप जोड़ लो, प्रेजेंट में आई के साथ क्या लगेगा, आई के साथ एम लगेगा, वी के साथ क्या लगेगा आर, यू के साथ क्या लगेगा आर, ही के साथ क्या लगेगा इज, सी के साथ क्या इज, दे के साथ क्या लगेगा आर, रवि के साथ इज, बॉयज के साथ क्या लगेगा आर। तो आप एडजस्ट कर लेना। यही कहानी वाज और वर के साथ है, वाज और वर के साथ। चलिए आपने ये कॉन्सेप्ट को समझ लिया होगा। एक और मैं कॉन्सेप्ट आप लोग को समझता हूँ, समझाता हूँ। ये एक्चुअली कॉन्सेप्ट नहीं है, मैं इसको, अ, ट्रिक समझता हूँ। बच्चे आपको अगर कंफ्यूज हैं, आप कंफ्यूजन है कि सर कौन सा वर्ब सिंगुलर है और कौन सी वर्ब प्लूरल है, कौन सी वर्ब सिंगुलर है और कौन सी वर्ब प्लूरल है, इसके लिए मैं एक बढ़िया कॉन्सेप्ट आप लोग को बताता हूं, ध्यान रखना। एक कॉन्सेप्ट है बाबू, जिसके अंत में एस है ज्यादातर वो सिंगुलर रहता है, सिंगुलर रहता है। जैसे मैं बताता हूं, इज, देखिए एस आ गया सिंगुलर है, वाज एस आ गया सिंगुलर है, हैज एस आ गया सिंगुलर है, डज एस आ गया सिंगुलर है। खास बात मेन वर्ब में आ गई है वर्क, वर्क में बाबू एस आ गया सिंगुलर है, प्ले, प्ले एस आ गया सिंगुलर है। तो आपने समझा। चलिए आप, अ, तब तक सारे वीडियो, अ, ब-, मतलब चीज़ों को स्क्रीनशॉट ले लें और फिर मैं इसी तरह और भी एक शानदार वीडियो के साथ जल्द मिलूंगा आप लोगों से। तब तक लेता हूं विदा। और एक बार अगर आप नए हो चैनल पे तो जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लें, चैनल को, और बेल आइकन को भी हिट, अ, कर दें ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। तब तक रहिए आप लोग खुश। और जो बच्चे इलेवेंथ क्लास में इंग्लिश लेना चाहते हैं, चूँकि बहुत ज़रूरी है इंग्लिश लेना, तो आप जरूर संपर्क करें मेरा दिया हुआ नंबर पे seven three five two two six three six one seven. धन्यवाद।